ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
भाजपा की तो इतनी बुरी हालत है, जिस देश का होम मिनिस्टर एक विधायक के लिए वोट मांग रहा हो kairana पर तो हालत देख लो आप, सरकार की हालत होगी।
kairana में,
देश का होम मिनिस्टर एक विधायक के लिए वोट मांग रहा है।
किसानों को तो कानून की आवश्यकता नहीं थी, कौन सा किसान का प्रतिनिधि इन्होंने शामिल करा उस चीज में? तो ये तो तानाशाही है। रात में बारह बजे नोटबंदी की घोषणा कर दे, नोटबंद हो गए जी।
कोरोना के नाम पर उन्होंने जो है ना इतना बड़ा इसमें वो कर दिया, बच्चों की सब शिक्षा खो दी, स्कूल बंद कर दिया, रैली करे उसमें कोई वो नहीं है ना वैक्सीन पूछते कि आपका वैक्सीन लग रही है या मास्क लग रहा।
CCA चुनावी चर्चा में आपका स्वागत है। आज हम छपरौली सीट, बागपत ज़िले की छपरौली सीट के dhanaura गांव में हैं। यहाँ पर जो दो प्रत्याशी जो सबसे ज़्यादा लोग मान रहे हैं रेस में हैं, वो है अजय कुमार जो कि राष्ट्रीय लोकदल से हैं, gathbandhan के उम्मीदवार हैं राष्ट्रीय लोकदल से, और सेंगर रमाला जो कि पिछली बार लोकदल से जीते थे लेकिन भाजपा में चले गए थे, तो इस बार भाजपा ने उनको फिर से टिकट दिया है। dhanaura गांव में आइए, लोगों से बात करते हैं, पता करते हैं कि क्या है चुनावी माहौल इस बार। इतना बड़ा एक kisan aandolan हुआ है, उसका क्या असर रहेगा इस बार के चुनाव में। जी साहब, आपका नाम?
अमित कुमार।
अमित साहब, क्या इस बार चुनावी माहौल है आपके यहाँ पर dhanaura गांव में और पूरी सीट पर?
पूरी सीट पर dhanaura में एक तरफा माहौल है जी rld का।
आप कह रहे हैं कि पिछली बार जो जीते थे वो नलके पर वोट गया था, ना कि सेंगर रमाला।
बिल्कुल, विचारधारा लोकदल की है जी, यहाँ पर लोकदल को वोट दिया था, हम कैंडिडेट को नहीं देखते, इस बार भी नहीं देख रहे हम कैंडिडेट, नल का निशान देख रहे।
आप एक चीज बताएं कि आ, आप आप आपका नाम साहब?
मनोज कुमार जी।
मनोज जी, आप किसकी, आपको क्या लग रहा है इस बार कौन जीतेगा?
हमारी सीट से जयंत राणा, यही rld के जीतेंगे जी।
ठीक है, आप क्या करते हैं?
मैं अपना स्कूल चला रहा हूँ।
आप स्कूल चलाते हैं, तो इस बार क्या आप क्यों कह रहे हैं कि मतलब आप जो स्कूल चलाते हैं एक प्राइवेट स्कूल है, कि आप लोगों के जो, जो व्यवसाय थे उसमें कोई आपके फ़ायदे नहीं हुए हैं?
कोई फ़ायदा नहीं, प्राइवेट स्कूलों कोई सहायता नहीं दी कोरोना में, सब स्कूल बंद है, बच्चे बर्बाद हो गए, टीचर सब बर्बाद हो गए, ना कोई सहायता नहीं दी सरकार ने।
और आप लोग यहाँ पर नौजवान हैं, ज़रा यार नौजवान आप लोग बताइए, आपका नाम क्या है?
हितेश कुमार।
नीतीश कुमार। आपका साहब?
कपिल कुमार जी।
कपिल कुमार। आप लोग नौजवान हैं, पिछले पाँच सालों में आपके लिए जो सरकारी भर्तियां हो या बाकी चीज़ में भी, यहाँ पर तो पश्चिम उत्तर प्रदेश के नौजवान रोज़ रेस लगा रहे होते हैं, रोज़ कसरत करते हैं पुलिस में, आरएएफ की भर्तियों के लिए।
या बाकी भी सरकारी भर्तियों में, उसमें कुछ इस बार इजाफा हुआ है कि आपको लगता है कि कुछ रोजगार आया है?
बिल्कुल भी नहीं जी, बिल्कुल नहीं आया जी रोज़गार।
नहीं आया। अच्छा, आप लोग अभी क्या कर रहे हैं?
जी। जी प्राइवेट जॉब कर रहा हूँ जी।
प्राइवेट में है।
हाँ जी।
आप खेती कर रहे हैं, लेकिन प्राइवेट में आपने क्या सरकारी रोजगार कहीं पर?
खेती कर रहे जी। हाँ जी।
प्राइवेट में भी जी सिफारिश लगानी पड़ी।
हाँ।
अब बताओ कहाँ से रोज़गार मिल रहा।
हम्म। लेकिन वो तो कह रहे हैं हमने पता नहीं।
ये ये साल भर में एक जो आर्मी की भर्ती निकालते थे वो भी नहीं निकालते अब।
वो भी ढाई तीन साल में जी, ढाई तीन साल पहले आई थी, उससे बाद में आई नहीं वो भी।
अब वो भी नहीं आती।
अच्छा।
वो भी ढाई तीन साल पहले आई थी, उससे बाद में कोई भर्ती नहीं आई फिर भी।
अच्छा।
इस लड़के की उम्र थी, अब वो उम्र भी ख़त्म होगी इसकी जी।
दो हज़ार दो हज़ार उन्नीस में फार्म भरा था जी रेलवे का ग्रुप डी का।
हाँ।
अब उसकी नोटिफिकेशन अब आई दो हज़ार बाईस में, तीन साल हो लिया, बताओ कहाँ है रोज़गार
योगी जी कह रहे हैं मैंने चालीस लाख रोजगार दिया है।
जी। चालीस लाख हमें गिनवा दो जी, चालीस लाख कहाँ दिए।
कुछ नहीं दिया जी उन्होंने।
अच्छा, आप एक चीज़ बताएं, आप नौजवान हैं, एक लहर बनी थी लगभग 2014 से और वो लहर चलती रही थी और काफ़ी नौजवान खास करके इस क्षेत्र के भी उस लहर में बहे थे। आप लोगों ने पहले कहाँ वोट किया था?
पहले bjp में किया था।
आपने पहले bjp में वोट दी।
बिल्कुल
rld जी।
आप, आप rld के पक्के रहे, आप bjp में रहे थे।
जी,
आपको लगता है कि आपने जो bjp को वोट किया आपकी उम्मीदों पर खड़े उतरे हैं?
बिल्कुल नहीं जी।
बिल्कुल। अच्छा, कोई यहाँ पर आ, लोकतंत्र है, लोकतंत्र में सबको अपनी बात रखने का हक है, तो कोई यहाँ पर भाजपा समर्थक हो, खुल के बात करें। हाँ जी साहब नमस्कार, आपका नाम साहब?
रामेश्वर जी, रामेश्वर।
हाँ जी, रामेश्वर जी, क्या करते हैं आप?
हाँ जी, मिस्त्री हूँ जी।
मिस्त्री हैं जी।
हाँ जी।
तो आप किसका समर्थन कर रहे हैं इस बार?
शर्म पड़ते जी इतनी कही है लोक दल का, जब भाजपा हमारी मजदूरी भी नहीं दे रही, जो मजदूरी करे पेमेंट नहीं आ रहा, कहते हम भूखे मरे, कहने लगे पेमेंट क्या हुआ जब देंगे, ये बता हम क्या करें मजदूरी आदमी।
ले, तो यहाँ तो सब कह रहे हैं भाजपा समर्थक हैं।
नहीं जी, हम तो लोग पहला था जी, अब तो लोक दल के है, जब पेमेंट नहीं मिल रहा तो हम क्या करेंगे, भाजपा क्या करेगी हमारा।
अच्छा अच्छा
जैसे अंग्रेजों की सरकार थी बिल्कुल उससे इसकी तुलना करी जी हमने।
अच्छा,
हाँ जी, कोरोना के नाम पर उन्होंने जो है ना इतना बड़ा इसमें वो कर दिया, बच्चों की सब शिक्षा खो दी, स्कूल बंद कर दिए, रैली करे उसमें कोई वो नहीं है ना वैक्सीन पूछते कि आपका वैक्सीन लग रही है, मास्क लग रहा, और कहीं भी अगर वो करेंगे इकट्ठे दो चार आदमी हो गए उन पर पूछेंगे कि भाई हाँ ये वैक्सीन लग रही है, कहीं भी सरकारी दफ्तर में जाओगे। अति उन्होंने एक इस पर बहुत बड़ा षड्यंत्र कराया इसमें।
ये इस सरकार में अन्य पिछड़ा वर्ग का और अनुसूचित जाति के अधिकारों का हनन हुआ। जो सरकारी पद निकले सब में इन्होंने घोटाला करा। कैसा घोटाला करा कि 27% ओबीसी का आरक्षण था, 21% एससी का आरक्षण था, इन्होंने कोई भी आरक्षण नहीं,
साढ़े बाईस प्रतिशत एससी का। हाँ वही। हाँ
इन्होंने अगड़ों को आरक्षण दे दिया, उनकी सीट काट के एक उनहत्तर हजार प्रसिद्ध भर्ती है।
हम्म
राजभर जी बार बार उसकी बात करते हैं अपने भाषण में, उनहत्तर हजार में ओबीसी का पंद्रह हजार नौ सौ इकसठ सीट का घोटाला है और अनुसूचित जाति का इकतीस सौ सीट का घोटाला है।
राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग संवैधानिक संस्था है, सरकार का ही प्रतिनिधि उस पर बैठता है, उसका अध्यक्ष होता है। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने अपनी रिपोर्ट में साबित करा कि ओबीसी को केवल तीन पॉइंट चौरासी परसेंट आरक्षण दिया गया इस भर्ती में और एससी को सोलह परसेंट दिया गया। उन्होंने घोटाला साबित कर दिया, ये सरकार आज भी इस बात को मानने को तैयार नहीं। तो सब संवैधानिक संस्था जितनी भी थी, लोकतंत्र तो ऐसा हो सके जैसा चीन में शी जिनपिंग ने संविधान में संशोधन कर कर आजीवन अपना राज स्थापित कर लिया, आने वाले टाइम में या भाजपा भी ऐसा कर सके, संभलना पड़े।
आपको लग रहा है कि यहाँ पर एक तानाशाही चीन या नॉर्थ कोरिया की तरह आ सकती
हाँ जी बिल्कुल, तानाशाही चल रही है हर चीज में। किसान से पूछ कर कानून बनाए थे, किसान के लिए आप मेरे लिए कोई काम कर रहे, मेरे से तो पूछोगे।
बिल्कुल
मैं बीमार हूँ या मैं बीमार नहीं हूँ, डॉक्टर आओगा बोले ये दवाई तो लेनी पड़ेगी, नहीं लेता मैं तो। अरे जब मैं बीमार नहीं हूँ, किसानों को तो कानून की आवश्यकता नहीं थी, कौन सा किसान का प्रतिनिधि इन्होंने शामिल करा उस चीज में? तो ये तो तानाशाही है।
बिल्कुल।
रात में बारह बजे नोटबंदी की घोषणा कर दे, नोट बंद हो गए जी। अपने नोट दस दिन पहले बदलवा ले, क्यों ना पता होगा वह तुम बंद करोगे, अपने बदलवा लो। जनता लाइन में लग कर परेशान हो रही। उस दिन तो यह मोदी सरकार आई, उस दिन तो एक आदमी तो घर में फोटो स्टेट की मशीन रख कर बैठ गया। हर टाइम आज इसमें फोटो स्टेट, आज उस, यही काम है, बेकार है जनता को।
आप आप लोग पीछे कोई कह रहे थे पिछली बार भाजपा को वोट दिया था, किसी ने तो हाथ उठाया था। हाँ साहब, आपका नाम?
मेरा नाम गुलबीर सिंह है।
गुलबीर साहब, आपने भाजपा को वोट दिया था
हाँ, मैं बाहर ही रहता हूँ, मैं सपोर्ट किया था भाजपा को, लेकिन भाजपा की तो इतनी बुरी हालत है, जिस देश का होम मिनिस्टर एक विधायक के लिए वोट मांग रहा हो kairana पर तो हालत देख लो आप, सरकार की हालत होगी।
kairana में।
देश का होम मिनिस्टर एक विधायक के लिए वोट मांग रहा है।
ये बताइए, भाजपा आई अयोध्या में, अब आलीशान राम मंदिर बन रहा है, आप खुश नहीं है इससे?
देखिए सब हमारे यहाँ तो मंदिर सबके राम मंदिर अंदर है, हम तो खेती बाड़ी में जाके जब भी राम का नाम ले ले, अब मंदिर में और चले जाओ काम धंधे छोड़ के। इन्हें पहले बिचारों को भगाओ, फिर अपना काम करो, तब तो राम मंदिर में नाम भी लेते हैं, फिर राम मंदिर चले जाओ, या तो काम ना करो।
आपको क्या इस बार जो kisan aandolan हुआ है, क्या आपको लग रहा है कि उसका कुछ असर इस चुनाव में देखने को मिलेगा? सिर्फ आपकी सीट पर नहीं, पिछली बार भी जिसको आप सेफ सीट कह रहे हैं वहां पर भी दरअसल जहां लोकदल बहुत बड़े मार्जिन से जीतता था वो भी मार्जिन कम हुआ था। पिछली बार मेरे ख्याल से सिर्फ चार या पाँच हज़ार वोटों से जीते थे। उसमें कुछ बदलाव देख रहे हैं क्या kisan aandolan का असर कुछ इस बार इस?
ज़्यादा होगा जी, बहुत ज़्यादा होगा सर।
हाँ जी बताइए। हम्म
हाँ, आपका ठीक रहेगा बिल्कुल।
पहले से ज़्यादा मिलेंगे जी वोट लोग को। नहीं
सत्येंद्र साहब, आप ये बताइए, आय कितनी बड़ी है किसानों की?
घट गया तो आया तो खाद खाद भी चालीस किलो का पैंतालीस किलो का कट्टा आ गया।
अच्छा हाँ,
खाद भी घटा दिया इतना तो भाव का वो कट्टे का आया तो घट गई और बधी का।
अच्छा अच्छा,
हाँ चालीस रुपए कुंटल छुलाई जाल लगे, आज का तो कुछ भी नहीं रहा।
तो आप कह रहे हैं मुख्यमंत्री और प्रधानमंत्री झूठ कह रहे हैं?
जाड़ा झूठ कह रहा है तो निकाला तड़के उठते ही झूठ बोलने लगे ये तो दोनों ही।
अच्छा जी ताऊ, आपका नाम?
मेरा जितेंद्र है जी।
जितेंद्र साहब बताइए, आपको क्या लग रहा है इस बार किसमें किसका हाथ पलड़ा भारी है?
वो तो जी इसमें लग रहा जी मोदी ने और योगी ने जी सारा डंगे कोई खाएगा ही तो जी छड्डे ना जी कुछ।
हाँ?
खेती को भी खाएगा, ईख को भी, गेहूं को भी, सब डंगे को खाएगा जी तो।
अच्छा, मैं एक बार बता दूं, ये जिन मोदी योगी की बात कर रहे हैं, जो इनकी ईख मतलब उनकी फसल खा रहे हैं, वो मोदी योगी प्रधानमंत्री और मुख्यमंत्री नहीं है। यहाँ पर गाय भैंसों को अक्सर मोदी योगी बोला जाता है।
तो घूम रहे जी रात दिन खा रहे सारा डंगे ने, और काम कुछ नहीं है तो सब काम निपटा दिया जी इन्होंने।
ये आवारा पशु का एक बहुत बड़ा मुद्दा बन गया है यहाँ पर किसानों का, उत्तर प्रदेश में बहुत बड़ा मुद्दा है। जरा कोई उस पर बताएं, आवारा पशु पर आप जरा बताएं क्या दिक्कत हो रही है जब से ये सरकार आई है, खास करके क्योंकि जब आ, बहुत सारे जो कटान होता था, जो बूचड़ खाने थे, वो बंद किए गए हैं, उसकी वजह उसके बाद से आवारा पशु अब हर जगह आवारा घूम रहे हैं और खेतों में, मेरे ख्याल से आप उसके बारे में थोड़ा सा बताइए।
भाई साहब देखो, आपको भी पता, आप पढ़े लिखे हो, आपने थोड़ी बहुत साइंस भी पढ़ी होगी, उसमें खाद्य श्रृंखला आपने पढ़ी होगी। तो अगर हम खाद्य श्रृंखला यहाँ जीव जीव को खा रहा, खाद्य श्रृंखला चल रही, अगर हम खाद्य श्रृंखला का ही संतुलन गड़बड़ कर देंगे तो पूरी प्रकृति का संतुलन गड़बड़ आ जाएगा। एक किसान के पास मान लिया चार पशु है, चार गायें हैं, चार न चार ही बछड़े दे दिए एक साल में, तो कौन सा इतना बड़ा दमदार आदमी है कि चार बछड़े अपने घर में रोक ले, वो उन्हें खेत में छोड़ के आवे, चोरी छुपा छोड़ के आवे रात को, ठीक, उन्हें रात को छोड़ेगा, फिर लट लेकर उनका लट मारेगा, दूसरे भाले मारेंगे। ये जो गोरक्षा की बात कर रहे, इन्होंने तो और पाप बढ़ा दिया, गौ माता की हत्या बढ़ा दी। जो कुत्ते हैं वे उन्हें खा रहे रात में, छोटे बछड़े हैं, ठीक है, वे लोगों का खेत खा रहे तो लोग उनका लट मार रहे, तो इन्होंने तो और पाप को बढ़ावा दे दिया। गोवंश का ये संरक्षण नहीं कर रहे, गोवंश को खत्म करने की दिशा पर चल रहे। पहला किसान गाय रखा था, अब गाय रखने से बचना शुरू कर दिया किसान ने। कारण है बछड़ा हो तो पाप करना पड़े, वो छोड़ना पड़े रात में। खेत खावे, खेत का इतना नुकसान है। मैं आपको अपनी बता दूं, चार बीघे अगेते गेहूं थे, अगेती प्रजाति के, वे बिल्कुल पिछली जो बारिश हुई उसमें खा के खत्म कर दिए, खाने तो ज्यादा गा दिए। तीस पशु घुस गए उसमें, तीस पशु, आप सोच लो क्या करेंगे गेहूं के खेत का।
आप में से कोई हैं जिन्होंने पिछली बार भाजपा को वोट दिया था कुछ कि भाई 2017 में कि भाई लगा था कि शायद कुछ नई उम्मीद आएगी? हाँ जी, आप लोगों ने भी दिए थे?
बाबूजी जो यहाँ हम सारे बैठे, जो मैं भी भाजपा को वोट दी तो मैं भी मने करूँगा भाई आगे,
अच्छा, ना करने के लिए।
पर हमारे यहाँ इस गांव में से जो है you rld का गांव है, इसमें तभी आधे तो बत्ती वोट गई थी पीछे।
अच्छा, तो यहाँ पर भी मतलब इस गांव धनौरा गांव से भी जो रालोद का गढ़ रहा है, यहाँ पर भी भाजपा को वोट गई थी सत्रह में।
हाँ, पिछले उसमें बहका लिए थे जी, बहका लिए
जी,
चक्कर में दे लिए थे लोग।
थे, कह लेगा हम अकबाई यू वो कर देंगे मुसलमानों को तो अंत काट ही देंगे, भला कौन काट करे। ये तो हमारे हम इनके गैल घसमा चल रहे। अरे इब जा कहे थे काट दिए, अब जा कहाँ काट दिए, तो हम तो हमारी ये तो एक हो गए। जाट और मुसलमान का कर दिया था इन्होंने के बाद जाट मुसलमान की हो गई लड़ाई, फिर और, और गए लोग,
लोकतंत्र का तो गला घोट दिया जी,
तो ये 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 जो जाट मुसलमान जो नाराज़गी आपस में एक खाई बनी थी क्या, और वो जो लोगों को उसमें बहकाया गया था, आप कह रहे हो आप कह रहे हो कि बहकाया गया, ये बोला गया कि भाई आप आ, जा आ, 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 मुसलमान को एक किस्म से दुश्मन के रूप में पेश करने की कोशिश, क्या उसमें कुछ फ़र्क आया है? क्या लोगों को कुछ रवैये में फ़र्क आया है लोगों?
पूरा बदल गया जी, कोई फर्क नहीं, आपस में भाईचारा है, प्यार है।
कोई फर्क नहीं है जी।
और इनकी जो साजिश है लोग उसे समझ गए। हम छोटे छोटे अपने निजी स्वार्थ छोड़ के, निजी स्वार्थ के चक्कर में हम बहुत बड़ा नुकसान देश का करने जा रहे थे, लेकिन समझ आ गई इन चार पाँच सालों में ही तो वापसी होगी सबकी, सब में बहुत बढ़िया भाईचारा है। और आपने भी थोड़ी देर पहले लोकतंत्र की बात करी थी कि लोकतंत्र में सबको अपनी बात रखने का हक है। लोकतंत्र का तो इन्होंने गला घोट दिया बिल्कुल। जो संवैधानिक संस्था है पूर्ण रूप से उन पर इन लोगों का कब्जा हो गया, संघ का कब्जा हो गया, चाहे वो हाई कोर्ट हो, उस देश की सुप्रीम कोर्ट हो, वो आपका सीवीसी हो, कोई भी हो, ईडी हो, सीबीआई हो, सब पर इनका कब्जा हो गया। उसके बहुत से उदाहरण हैं, मैं आपको बता भी दूंगा। लोकतंत्र की आप बात कर रहे हैं, इन्होंने कोरोना के नाम पर धारा 144 लागू कर रखी है हर जगह। कारण अगर भाई दस आदमी इकट्ठे ना हो, इनका विरोध ना करे, जो विरोध करता है उसे खालिस्तानी पाकिस्तानी बताते हैं। इनके पास तीन चार बात है, मंदिर मस्जिद, हिंदू मुसलमान, भारत पाकिस्तान, इससे अलग इनके पास और कोई मुद्दा नहीं है।
अच्छा, एक चीज़ बताइए, आप लोग kairana से ज़्यादा दूर नहीं हैं, पिछले पाँच सालों से एक मुद्दा जो लगातार उठता है चुनाव से पहले वो है kairana palayan, kairana palayan, kairana palayan। आप लोगों को उसमें कितनी सच्चाई लगती है जो kairana palayan है, kairana palayan है?
प्लान कहाँ है जी?
हाँ जी बताइए।
ये तो बाहर जाके दिल्ली जाके सब लाला लोग थे, वहाँ जाके व्यापार कर रहे हैं, वहाँ से छोड़ दिया, हमारा यहाँ काम नहीं चल रहा भाई, ढिल्ला है तो बाहर चले गए। तो प्लान तो उन लोगों ने करा वहाँ से, किसी डर में बहम थोड़ा प्लान करा।
अच्छा अच्छा, तो ये तो इसको लेकिन धार्मिक रूप देना चाहते हैं पलायन को।
नहीं नहीं, गलत है बिल्कुल प्लान। जो लोग बाहर व्यवसाय कर रहे हैं वहाँ चले गए, कोई दिल्ली चला गया, कोई लखनऊ चला गया, कोई इधर चले गए।
पलायन का मुद्दा तो पहले पहले चुनाव में भी था।
तेरे जा रहे जी अपना काम रोजगार देखने के लिए।
जी साहब।
हमारे गांव से बहुत जा रहे हमारे भाई जो है ना बाहर का काम कर रहे जी अपना, और
हम्म
उसी टाइम
उसे पलायन का रूप देने लगा। अब ये सरकार जो है ना इस पे राजनीति खेल रही।
उसी टाइम गए थे जी, उसी टाइम जितने हमारे यहाँ
हम्म
नहीं, हमारे गांव के लाला सारे पानी पर जा लिए।
मोमडन थे चले गए थे।
हाँ जी साहब।
हमारे गांव के लाला जो लोग थे वो सब पानी पर जा लिए, उन्हें कैसे प्लान कर देंगे?
अच्छा, तो इसमें धार्मिक कुछ नहीं है।
कुछ नहीं है जी ऐसा। और पहले चुनाव में भी पलायन ही था, फिर भी आ रही है, और ये भी कभी है फिर भी आ रहे हैं।
हम्म हम्म आ, Dhanaura गांव में, छपरौली विधानसभा सीट के धनौरा गांव में हम अभी थे और जैसे आपने सुना कि कहीं ना कहीं यहाँ पर इस बार बहुत सारे किसान, जो कि यहाँ सेफ सीट मानी जाती थी रालोद की, वहाँ पर भी कई किसान पिछली बार भाजपा में गए थे, लेकिन इस बार पुरजोर तरीके से कह रहे हैं कि हिंदू मुस्लिम की राजनीति, मंदिर मस्जिद की राजनीति पे नहीं जाएंगे, बल्कि किसानी के खेती के मुद्दों पर किसान हिंदू मुस्लिम फिर से कह रहे हैं एकजुट हुआ है और उन्हीं मुद्दों पर ये वोट करेंगे। CCA चुनावी चर्चा के साथ आप जुड़े रहिए। उत्तर प्रदेश की चुनावी खबरें आप तक लगातार हम लाते रहेंगे। धन्यवाद।